हे त्रिलोकिनाथ, हे पद्मनाब आपको कोटी-कोटी धन्यवाद आपका धर्ती बरवतरण, कमकोण जगत के लिए कल्यानकारी सिद्ध होगा अब जिस रूपनें भी दिखाई दें, वही रूप सुन्दर और महान है आपका ये वामन रूप भी अतन्त मनोहर है अन्यवाद देवराज, परंतो इस बार मैं स्वयन धर्ती पर बिक्षा मांगने आया हूँ बिक्षा मांगने? हाँ देवराज, बिक्षा मांगने, एक बिक्षुक पन कर आपकी बार्णी सुनकर हम समझ देवता मूख रह गए हमें आश्चरी हो रहा है हे सरवेश्वर क्यों? आश्चरी क्यों हो रहा है देवराज? बिक्षा मांगना कोई भला कार्य नहीं हे जग्दिश्वर, बिक्षा मांगना तो एक निक्रिष्ट कर्म है दिंदनी एकारी है, सामाजी कपराद है बिक्षुक तो द्या का पात्र होता है भही देवराज, आप जो कह रहे हैं, वो अवश्य ही असक्ति नहीं पर पून पयास सक्ति भी नहीं मैं समझा नहीं है निलकान्त देवराज, वो बिक्षा जो अथक परिश्रम के भैसे शारिरिक कष्ट उठाने के भैसे अलस्य से मांगी जाती है वो अवश्य ही एक निक्रिष्ट कर्म है, जो निंदनी है एक सामाजी कपराद है परंतु बिक्षा के और भी दो रूप होते हैं देवराज और रूप? और रूप क्या हो सकते हैं जगदिश्वर? देवराज, ज्यान से देखें तो अर प्रानी जन्म से बिक्षुकी होता है उसका सारा जीवन बिक्षा मांते मांते ही व्यतीत होता है वह जिन बस्तों की बिक्षा मांता है उन सारी वस्तों की दिन्दा भी नहीं की जा सकती अब ग्यान का श्रूत हैं निलकान ग्यान का अधार हैं जो आप जानते हैं कोई और उसका एक अंच भी नहीं जान सकता प्रक्षमा करेम हम आपके विचास समझने में असमर्द हैं आप जो कह रहे हैं हमें उसकी व्याक्या जानने की इक्षा हो रही है कोई प्राणी मात्र जन्म लेने से ही बिख्शुक कैसे हो सकता है देवराज कोई कैसे जन्म से ही बिख्षुक हो सकता है देवराज प्राणी तो जन्म लेते ही सर्व प्रथम अपने माता से दूद की बिख्षा मांगता है है ना फिर जैसे ही आयू बढ़ती है अपने पिता से सुरक्षा की बिख्षा मांता है एक शिष्ष के रूप में अपने गुरू से ज्यान और विद्या की बिख्षा मांता है नहीं पीडियां पुराने पीडियों से उनके अनुभव की बिख्षा मांती है तो अधे जड़ क कि लिए चल्द से अने की सुरक्षा के लिए वायू से और फल फूलों की वृद्धी के लिए प्रकाश से जुक्षा मांगते हैं कि यह सब्सक्राइब देवराज भन्य है वासुरेव भन्य है आप इतनी ज्यानवर्थों कर मनमोग बाते हैं आपकी आपने तो विक्षा के अर्थी बदल दिये लिए लिए लाज पुश्प के निकट जाय बिना इसका निल्ले नहीं किया जा सकता कि उसमें सुगंध है या दुर्गंध आलाप के बिना इसका ज्री योग्या है या नहीं और उसी प्रकार किसी वही स्टू को ध्यान से देखिए लिए इसका निल्ले नहीं सकता देवराज यूश वस्तू में गुण है या आवगूं तो अर्वग्षा भीछा महान है जो ज्ञान में विर्धी करती है और अभी तो आपने स्वयम मुझे भीक्षा मांगते देखा आपने हमारे नित्र फोल दिये त्रिलो की नाथ कि विक्षा सदेव शीष नवाघर मांगी जाती है देवराज सेर का जुकना मन और मस्तिश्क में भरे हुए हैंकार की मृत्यू की घोश्रा है पराणी का सबसे महान वहिरी है तेवराज और यदी इस इस वामन रूत में मैं भीक्षा मांगूँगा तो एक आदर्ष प्रिस्थापित होगुगा मानव यह समझ पाएगा की भीक्षा का सहीं अर्थ क्या है क्योंकि यदि मैं बिक्षा मांगूंगा तो केवल मानव कल्यान के लिए जगत कल्यान के लिए जो की मेरा लक्ष है देवी स्वामी आप कहां खो गई थी आप जो आपको मेरे आने तक का भास नहीं हुआ इतनी महान घटना हुई है आप संभरता स्रिष्टी की सौभाग्य वतिनारी है कि भगवान श्री विष्णू ने मानव रूप में जन्म लेने के लिए आपको माता के रूप में चुना है परन्तु आपके मुख पर ये जिन्ता की छाया अच्छी नहीं लगती क्या बात है आप प्रसन नहीं है ऐसा मत कहिए स्वामी मैं बहुत प्रसन हूँ इतनी प्रसन हूँ कि मेरे पाउँ धर्ती पर नहीं पड़ रहे जिसे भगवान शे विष्णों की मा बन्ने का सम्मान मिला हो वो प्रसन है क्यों नहीं होगी किन्तु क्या देवी उनका ये वामन अवतार मेरे लिए चिंता और भहे का कारण बना हुआ है इतना छोटा आकार लेकर वो इतनी शक्तिशाली बली का सामने कैसे करेंगे कहीं उन्हें कोई हानी न पहुंचे मुझे तो हर पल ये ही चिंता दुखी कर रही है ये ही बैखाये जा रहा है देवी वे इश्वर हैं वे जो करते हैं उसके पीछे क्या कारण है ये तो वही जानते हैं यदि वे चाहते तो वो एक विशाल काय रूप भी धारन कर सकते थे परन्तु नोंने अपनी स्विच्छा से वामन रूप का चैन किया इसके पीछे भी कोई कारण अवश्य होगा कोई भेद अवश्य होगा आप जिन्ता ना करें सब कुछ भगवान विश्णु पर ही छोड़ दें कि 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 उत्रभली उत्रभली अरे ये गुर्दय को अचाने क्या हो गया मैंने अपने जीवन में उन्हें कभी इतना व्यग्र और भेवीत नहीं देखा लगता है गुर्दय ने ध्यान में कुछ ऐसा देख लिया है जिसने उन्हें व्यग्र और भेवीत कर दिया है अकुच्छ वोग्री जानी अरे अजीव प्रणान गुर्दय क्या बात है आप इतिने चिंती तोर व्यक्र को उठें मुझसे कोई प्रश्ण मत पूछना वद्स मेरे पास प्रश्णोत्तर का तनिक भी समय नहीं है जो कुछ मैं कह रहा हूं उसे ध्यान से सुनो और उसका पालन करो जो अग्या गुरुदेव पुत्र देवत्र तुम्हारे विरुद्ध शर्यंत्र रच रहे हैं शर्यंत्र परंतु कैसा शर्यंत्र मैंने कहा न मेरे पास प्रश्णोत्तर का समय नहीं है एवल इतना जान लो कि मैं उनके शर्यंत्र को सफल नहीं होने दूँगा परंतु इसके लिए तुम्हें इसी समय मेरे साथ चलना होगा जो आग्या गुर्देव परम्तु मुझे कहां चलना होगा क्या करना होगा तुम्हें सबसे पहले मेरे साथ चलकर अश्वमेध यग की घोशना करनी होगी मुझे विश्वास है लोग में किसी के पास इतना साहस नहीं है कि वो तुम्हारे अश्व को रोक सके और यदि अश् स्क्रिया संपूर्ण हो गई कि देवताओं का शड्यंत कि विफल हो जाएगा गुर्देव मैं आपसे नुलोद नहीं करता है परंदु यदि आपकी इक्षा हो तो मुझे देवताओं के शड्यंत का कुछ ग्यान दोजें तुम्हें स्मरण होगा कि देव माता अदिदी त तुम्हारी दान डक्षना की ख्याती सुनकर तुम्हारे पास आई थी हाँ गुर्देव मुझे भली भातिस मरा है और वो अपने पुत्रों के लिए शमादान मांगने आई थी मुझे इस बात का भी अनुमान है पर तुमने पहले ही अपना निर्णे सुना दिया था कि को भी और कुछ भी दे सकते हो तो देव माता को निराज शोकर तुम्हारे दोर से लौटना पड़ा तो फिर गुर्देव फिर वो विश्नु के पास गई और उन्हें उनका एक पुराना वचन निस्मरण और उसी के फलसरूब विश्नु ने तर्टी पर अवतार ले लिया यह तो बड़ी प्रसनता की बात है गुर्देव उतनी प्रसनता की बात भी नहीं है जितनी तुम समझ रहे हो यह कैसी बात है इसका अनुमान केवल मुझे है अब कोई भी प्रश्न मत पूछना देना को सारे विश्मि ब्रहमण का अदेश दो यग्ग का अश्व छोड़ो लोग को जीत लो कोई तुम्हारे समख्ष ठहर नहीं सकता मैं सफलता के इतने उच्च शिगर पर पहांच कर मिजलना और गिनना नहीं चाता वत्स अब एक शण भी नश्ट करना महाँ पाप होगा यह मेरी आग्या है यह मेरा अदेश है गुर्देव आपकी आग्याका भी और इसी समय पालन किया जाएगा यह की काश्व अभी छोड़ा जाएगा अब मुझे जाने की अनुमती दीजिये माता श्रीप जाने की अनुमती कहां जाने की पुत्र मुझे अपने जन्म का कारण सिद्ध करना है कैसे अनुमती दू मेरी प्रियब पुत्र अपी तो मैंने तुम्हें जीबार की निहारा भी नहीं है तुम्हें अपने स्नेह सागर से एक बोन भी नहीं दे सकी हूँ माता मैं तो आपका पुत्र बन के जन्मा हूँ आपके स्नेह पर मेरा अधिकार सदैव रहेगा कि परंतु सरव्प्रथम मुझे मानव कल्याण का लक्श प्राप्त करना है मुझे बली के पास जाना है माता बली के पास परंतु पुत्र वू बाहूँ शक्तिशाली है बहुत विशाल काई है और तुम और मैं देखने में दुर्बल और आकार में छोटा हूँ यही कहना चाहती है ना आप हाँ पुत्र भाता साहस का आकार शरीर के आकार पर निर्भर नहीं होता और भीतरी स्वरूप पारी रूप पर निर्भर नहीं होता और फिर इस बार तो मैं अहिंसा का संबेश लेकर आया हूँ ना आपका पुत्र बनकर जन्न लेने से पहले ही मैंने ये कह दिया था माता कि मेरा लक्ष बली से युद्ध करना नहीं है उसका वद करना नहीं है मुझे तौ केवल उसके अहंकार का नाश करना है मुझे बली को ये जताना है माता कि मैं सब कुछ सहन कर सकता हूँ परंतु मानव परत्याचार और मानव अत्याक कदा भी सहन नहीं कर सकता मुझे उसे ये बताना है कि विश्व विजेता होकर भी कोई भी ईश्वर से बड़ा नहीं हो जाता उसे ये समझाना है माता, कि दानी होने का अर्थ ये नहीं है, कि कोई महानतम हो गया, इश्वर से भी बड़ा हो गया योगि इश्वर जो दान दक्षिना की सामगरी देता है, बंदार देता है, वही सबसे महान होता है ये माता, उसे मुझे ये भी समझाना है, ये इश्वर धनवानों का चुनाव केवल इसलिए करता है, कि वो धन निर्धनों तक पहुँच जाए और ये सब कुछ बताने के लिए मेरा वली के पास जाना अलिवार ये है माता, मुझे अनुमती दीजिए मैं मा हूँ, धर्ती मा, बली की सेना अश्वर लेकर सारे विश्व में गई, डेप्टे गुरु शुक्राचारे ने सच कहा था, कोई भी उसके सामने ठहर नहीं सका, किसी को उसका अश्वर रोकने का साहस नहीं हुआ, उसकी सेना उसका आश्वर लेकर विजय पता का फैराती हूँ लोट आई, और आरंभ हुआ यग्य का समापन जसकी नहीं से जसकी साहस में गुआ हां, समात्सफड़ लेकर विश्वर लेकर विश्वर वभा हुआ वड़ वाँ सब्सक्राचारा इंए, और क्राफ़ विच्क्वर विषक में जसका बता सुर्सक्राइब झाल झाल यग्य के समापन के लिए अंतिम समिधा डालो वत्स ओम भावतु बिक्षाम बेही तुम यग्य छोड़कर कहीं नहीं जाओगे विक्षाम देही राजन शमा करें गुर्देव कि तुम बली के द्वार पर कोई भिक्षो काए और उसे भिक्षा के लिए दूसरी बार भी गोहर करनी पड़े तो बली की दानी विर्ति को सौ बार दिकार है अब मैं नहीं रुक सकता वत्स रुख जाओ वत्स रुख जाओ ब्रनाम राजन प्रनाम ब्रामोदेव कहों चाहिए आपको राजन मैं तो एक साधारन ब्रामान हूँ और एक ब्रामान विक्षा के अतरीकत में और क्या चाह सकता है क्या वेक्चा चाहिए आपको सुर्ण गोधन गजदन हीरे मोती नहीं राजन मुझे इनमे से कुछ भी नहीं चाहिए ब्रामादेव तो फिर जो भी आवशकता हो आपकी मेरे सामने व्यक्त कीजे यदि मेरे वश में हुआ तो मैं इसे पूरा करने में तनिभी संकोष नहीं करूँगा राजन राजन मुझे तो केवल तीन पक भूमी चाहिए तीन पक भूमी ब्रामादेव क्या करेंगा तीन पक भूमी का मैंने तो ये सुना था कि दानी बली मैं ये पूछता है कि वो दान किसे दे रहा है और मैं ये पूछता है कि वो दान में क्या चाह रहा है ब्रामादेव मैंने तीन पक भूमी मांगने का करण इसलिए नहीं पूछा था कि मैं परियास करना चाहता हूँ तो फिर क्यों पूछा मैंने इसलिए पूछा था प्रामोदेव, यदि कोई ऐसा व्यक्ति तीम पक भूमी मांगे, जिसका आकार साधारन व्यक्ति की तरह हो, थो भी उसका कुछ भला ना होगा, और आप जैसे आकार वाली व्यक्ति के, तीम पक तो और भी कमिस्तान घहरेंगे, उसमें तो साधारन व्यक्ति खड़ा भी नहों पाएगा, राजन, मैं ये तीन पक भूमी किसी साधारन व्यक्ति के लिए नहीं मांग रहा हूँ, स्वायम अपने लिए मांग रहा हूँ, आप में एक शमता हो तो भीक्षा दान करे, नहीं तो मैं आगे बढ़ू, मैं आपको यहां से कहीं नह नहीं मगरे, और मैं छुप दोवा रहा हूँ, केतना छोटा, इतना साधारन, इतना तुछ दान लेते हुए, आपको तो लज्जा नहीं आ रही है, कि तु ब्रामल देव, देते हुए मुझे लज्जा आ रही है, मांगे ब्रामल देव, कुछ ऐसा मांगिए, कि जिसे देत प्रेवे मुझे प्रसनता हो, गर्व हो लाजन मुझे तो केवल तीन पर गूमी चाहिए कुछ मत देना वत्स इस ब्राम्मन को कुछ मत देना इसे कुछ मत देना वत्स इस ब्राम्मन को कुछ मत देना गुर्देव, कि तु क्यों? इधर आओ, ये ब्राम्मन नहीं है तो तो फिर को नहीं है? ये चलिया है, ये स्वैम विश्णू है शिरी विश्णु भग्मान हाँ विश्णु जिसे तुम सब बड़े आदर से शिरी विश्णु भग्मान कहते हो परन्तु मैं जानता हूं ये कौन है क्या है देखो ना आज भी वामन रूप में हमें ठगने आ गया है मैंनी गुर्देव नहीं आप तो भाली भाती जानते हैं कि मैं माता लक्ष्मी का कितना बड़ों पासा को मैंने तो उनसे भी कहा था कि मैं भग्मान विश्णु के दर्शन करना चाहता हूं जो मेरे दादशी प्रलात की पूजे हैं गुर्देव मैं कितना सोभा के शाली हूं कि आज भागवान स्वन चलकर मेरे द्वार पर आये हैं मैं तो प्रसनता से पूला नहीं समा रहा हूं मुल्क मत बनो तुम विश्णु को नहीं जानते हो ये तुम्हें दर्शन देने न पूल है मैं जिनकी दर्शन के लिए इतना व्यकूल था वे मेरे सामने हैं किया से बड़ा सोभाग है संभाव है और और वह भी बिक्षुब मन कर ये जब एक धोंग है एक छलाव आये तुम इसके छल में मत आ ना महाराज के विचार में यदि कोई परिवर्थन हुआ हो तो ये ब्रह्मन बिक्षा लिए भी न भी जा सकता है राजन नहीं भग्मन नहीं वो फिर मेरी तीन पग भूमी मने दे दी दे भग्मन मने दे दी यो नहीं महाराज संकल्प लेना होगा अवसे लाजन लगता है कि कमंदल में कोई कीट फस गया है एक शन मेरा चाता लाजन राजन केट निकल गया मेरे अहो भाग्य के संसार को सब कुछ बाटने वाला आज मुझसे केवल तीन पग भूमी की आचना कर रहा है ब्रहमादेव नाप लीजे तीन पग भूमी मेरा दान स्विकार करके मुझे धन्ने कर दिजे तर्लो वाच मैं तीन पग नापता हूँ तर्लो व्लीजे अैस के ये तीन पता हूँ झालो वाच मैं तूमी की आचना कर दो अचना बाटने को से अचना कर दोफ़हा है झाल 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 कि अपिटों प्रिक्ट अप्तरन नहीं अब इसका समय नहीं हुआ है कि अपिटों इसका समय अप्तरन नहीं है हुआ है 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 आधी प्रजापती मुझे अपने कमंडल से मुख्ट करने की किरपा कीजिए मुझे धर्दी पर जाना है धर्दी मुझे पुकार रही है धर्दी को मेरी आवश्यकता है मैं जानता हूं देवी गंगा प्रिछ्वी पर आपका अवत्रण नितान्त आवश्यक है कि अभी आपके प्रिछ्वी पर अवत्रण का समय नहीं आया है अभी आपको यहीं मेरे कमंडल में रहके प्रतिक्षा करने होगी जो आ गया हे बली मैंने पहला पग उठा कर समस्त धर्ती और पाताल को नाप लिया है अब मैं दूसरा पग उठाने जा रहा हूँ हुआ है कर दो कर दो कर दूसरा पग उठाकर मैंने समस्त नक्षत्र मंदल और आकाश को नाप लिया है बली मैं जानता हूं ब्रामलदेव तब तो ये भी स्मरन होगा कि मैंने तेन पग भूमी मांगे थी प्रभू मुझे इस बात कभी भली बहुती स्मरा है और आप दीसरा पग रखने के लिए कोई स्थान शेश ही नहीं है ये भी जानता हूं प्रभू हे बली क्योंकि दीसरा पग धरने के लिए कोई स्थान शेश नहीं है यदि तुम चाहो तो मैं तुम्हें तीसरा पाक्षमा कर सकता हूँ नहीं प्रभू ऐसा मत कहिए जिन हातों नाज तक बली से दान सुविकार किया है वे हाथ साक्षी है जिन आखों नाज तक बली को दान देते वे देखा है वे आखे साक्षी है जिन कान और आज तक बली की दानी प्रिवित्य की ख्याती सुनी है वे कान साक्षी है कि बली कभी अपना संकल्प से नहीं फिरता है बली ने साधा अपने हाथ खोल कर और नेत्र बंड करकर दान दिया है प्रभू, बली ने आपको तीम पग भूमी दान करने का वचन दिया है प्रभू, तो आपको अपना तीसरा पग उठाने ही पड़ेगा उठा तो लो बली, परम तु प्रश्न यह है क्यों से रखोंगा कहां कोई स्थान शेशी नहीं रहा मैं जानता हूँ प्रभू, मैं यह भली भाती जानता हूँ कि आपके दोनों पगोने, यह सारी श्रिष्टी, मेरा सारा राजपाट और जो छेत्र मनेट जीते थे, वे भी नापली है अब के वले की स्थान बचा है, जिस पर मेरा अधिकार है, जो मेरा है मैं तुम्हारा वाक्य पूर्ण होने की प्रतिक्षा कर रहा हूँ बली वो कौन सी वस्तु है, जिस पर अभी तुम्हारा अधिकार है प्रभू, वो वस्तु है मेरा शरीर बस अब मेरी काय ही बची है, जिसे मैं अपनी कह सकता हूँ जिस पर अब भी मेरा दिकार है प्रभू आप अपना तीसरा पग मेरे शीष पर धरिये ताकि संसार ये जान ले के बली के वल देना नहीं बचन निभान भी जानता है प्रभु किरपा करके उठाइए अपना पवित्र पग और धार दीजे मेरे शीश पर प्रभु ये मेरा अग्रेवी है मेरा हट भी है और मेरी विलिती है यह बली यदि तुम्हारी यह इच्छा है और यदि तुम यह समझते हो कि इसी में तुम्हारा उदार है तो मैं ऐसा ही करूँगा है मैं धन्न हो गया प्रभू मैंने अपना वचन निभा दिया हाँ बली तुम نے अपना वचन निभाया तो सही पर जानते हो कि ये सब मैंने क्यूं किया हे प्रभू आपके त्रिक्त आपकी लीला और कौन जान सकता ह। मैं तो केवल इतना जानता हूं कि संभ़ता इसी में मेरा उधार नहीं थे कि परंतु जब तुम जीवन के दो राहे पर पहुंचे तब तुम उस मार्ग पर चल पड़े बली जिस पर असत्य का डेरा था एंकार का अंधेरा था यह वो मार्ग नहीं था बली जो मेरे भक्त प्रलाग में चुना था यह तो हिरन्य कशिपू की प्रव्रुप्ति का मार्ग था जिसके दमन चक्र को रोकने के लिए स्वयम मुझे नर्सिंग अवतार धारण